मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ-साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो उस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी अच्छी थिकनेस में है और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। कुछ इस तरह की रेखाओं की मैं बात कर रहा हूं जो लगभग इनकी सभी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं। इस तरह की रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो नेचर है काफी मिलनसार रहेगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत ही अच्छे से पेश आने वाले होते हैं। अगर हम फिंगर्स की लंबाई की बात करें तो शनि फिंगर की लेंथ यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को हार्ड वर्किंग बनाता है। ऐसे व्यक्ति काफी मेहनती होते हैं और अपनी इसी क्वालिटी की वजह से लाइफ में अच्छी सक्सेस पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर और सूर्य फिंगर की, यह जो इंडेक्स फिंगर है बृहस्पति की फिंगर कहलाती है और यह जो रिंग फिंगर है इसको हम सूर्य की फिंगर कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों फिंगर्स की जो लंबाई है वो लगभग एक समान नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव के भीतर क्रिएटिविटी वाली क्वालिटीज तो काफी अच्छी होती ही हैं, साथ ही साथ आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी होती हैं। और ऐसे नेटिव के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती हैं गुरु फिंगर की अच्छी लंबाई होने की वजह से। आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस भी काफी अच्छी है। इस तरह की थिक फिंगर्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना का लेवल भी काफी अच्छा रहेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो गुरु फिंगर है बिल्कुल स्ट्रेट है, जबकि इनकी शनि फिंगर और सूर्य फिंगर हल्का सा एक दूसरे की तरफ झुक रही हैं। और बृहस्पति फिंगर जितनी स्ट्रेट हो, जितनी थिक हो, उतना ज्यादा बेहतर माना जाता है, उतनी अच्छी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज नेटिव के भीतर रहती हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर लेंथ में अच्छी होने की वजह से नेटिव की जो पर्सनैलिटी है थोड़ी सी रिस्क टेकर टाइप की रहती है। ऐसे व्यक्ति लाइफ में रिस्क लेने से नहीं घबराते और लाइफ में कई बार तो अपने धन से धन से संबंधित जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उसके लिए भी रिस्क ले बैठते हैं और अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहाँ पर लॉस के चांसेस भी रहते हैं। जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज है, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी जगहों पर अपने धन को इन्वेस्ट करने की रुचि भी इनके भीतर रह सकती है। बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की। आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है। यहाँ पर यह फिंगर इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुँचती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे रहते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ साथ अगर यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और बिल्कुल अच्छी लंबाई में हो तो नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन और कैलकुलेशंस करने की जो काबिलियत है वो भी काफी अच्छी रहती है। तो ओवरऑल आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफी पॉजिटिव नजर आ रही हैं, बिल्कुल बेस फैलेंजेस में यहाँ पर गैप्स नजर नहीं आ रहे, फिंगर्स आपस में सटी हुई हैं और जिन लोगों की फिंगर्स में यहाँ पर गैप्स नहीं होते ऐसे नेटिव की जो मनी मैनेजमेंट है वो काफी अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से खर्च करना है, किस तरह से इन्वेस्ट करना है, इस चीज को भली भांति जानते हैं और इसी वजह से लाइफ में काफी अच्छा धन संग्रह करने में भी कामयाब रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी माउंट यहाँ पर ज्यादा लो सेट नहीं है, सभी माउंट्स को यहाँ पर बहुत अच्छी स्पेस मिलती हुई नजर आ रही है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनके गुरु माउंट के ऊपर यहाँ पर कुछ आपको स्वास्तिक जैसा एक चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा, जो कुछ स्क्वायर्स की फॉर्म में यहाँ पर है। इस तरह का चिन्ह इस एरिया में इनके बनता हुआ, जिसको हम बहुत ही पॉजिटिव मानते हैं। इस तरह का चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के बृहस्पति माउंट पर बनता है तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही स्पिरिचुअल नेचर के होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं और अपनी मिडिल एज के आसपास पहुंचकर समाज में काफी अच्छा मान सम्मान और प्रतिष्ठा भी पाते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको एक हल्का सा बुद्धा आई का चिन्ह भी बनता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर एक आँख जैसी आकृति का बनना इस एरिया पर, अंगूठे पर अगर ऐसा चिन्ह बने तो ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है, ऐसे व्यक्ति की छठी इंद्री सक्रिय रहती है और ऐसे नेटिव जिनके हाथ पर Swastika Sign हो, बुद्धा साई का चिन्ह हो, तो ऐसे व्यक्ति आने वाली घटनाओं का पूर्वानुमान लगाने में सक्षम रहते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा चिन्ह और नजर आ रहा है इनके हाथ में, जिसको हम कहते हैं फिश का सिंबल, और वो भी यहाँ पर इनके हाथ में डबल होता हुआ नजर आ रहा है। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर सबसे पहले तो इनकी लाइफ लाइन के बिल्कुल लास्ट में चलकर एक फिश का सिंबल यहाँ पर बनता हुआ और उसी तरह का एक बिल्कुल इसके साथ सटा हुआ चिन्ह और आपको नजर आएगा। कुछ इस तरह से यहाँ पर डबल फिश का साइन नजर आ रहा है। इस तरह का चिन्ह होना नेटिव को भाग्यशाली बनाता है। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में अचानक धन लाभ होने के योग रहते हैं और ऐसे नेटिव लाइफ में कई बार विदेश यात्राएं भी करते हैं। इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं और साथ ही साथ सडन वेल्थ गेन्स कई बार शेयर मार्केट से या लॉटरी से ऐसी चीजों की संभावनाएं भी काफी ज्यादा स्ट्रांग रहती हैं। अब बात करते हैं इनके शनि माउंट की, तो आप यहां पर देख सकते हैं इनका जो शनि माउंट है हल्का सा दबता हुआ फ्लैट नजर आ रहा है, जिसकी वजह से नेटिव को लाइफ में काफी मेहनत भी करनी पड़ती है। यह जो एरिया है अगर उठा हुआ हो तो इसके जो रिजल्ट्स हैं वो विपरीत रहते हैं, लेकिन इस माउंट का हल्का सा दबना नेटिव से काफी मेहनत भी करवाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इनके दोनों इन रेखाओं के बीच में क्रॉस का चिन्ह है, जिसको हम Mystic Cross कहते हैं। यहाँ पर Mystic Cross का चिन्ह बन रहा है और कुछ हद तक यहाँ पर भी एक फिश की आकृति आपको इस तरह से बनती हुई नजर आएगी शनि माउंट के ऊपर। ऐसे चिन्ह हथेली में मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति की रुचि ऑकल्ट साइंसेस में रहती है, जैसे एस्ट्रोलॉजी है, पामिस्ट्री है, टैरो कार्ड्स हैं, ऐसी चीजों में काफी अच्छी रुचि ऐसे व्यक्ति की रहती है और ऐसे नेटिव इन चीजों को सीख भी सकते हैं। अब बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की, तो आप यहां पर देख सकते हैं सूर्य माउंट का जो एरिया है बिल्कुल यहां पर फ्लैट नजर आ रहा है। एक से ज्यादा रेखाएं यहां पर नेटिव को मल्टीटास्किंग बनाती हैं। ऐसे व्यक्ति के भीतर एक से ज्यादा काम एक ही समय पर करने की काबिलियत रहती है, लेकिन यहाँ पर दिक्कत क्या रहती है कि ऐसे नेटिव उस एक काम के ऊपर फोकस नहीं कर पाते जो सबसे जरूरी रहता है, और यहाँ पर फोकस जो है वो कई चीजों के ऊपर एक साथ होने की वजह से जो नेम एंड फेम है वो प्रॉपरली नहीं मिल पाता। इस तरह की रेखाएं होने से ऐसा व्यक्ति जैक ऑफ ऑल और मास्टर ऑफ नन जैसी स्थिति में आ जाता है। तो यहाँ पर ओवरऑल सूर्य कमजोर हो रहा है काफी सारी रेखाएं होने की वजह से। अगर एक सीधी रेखा यहाँ पर मौजूद हो, अगर किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी एक रेखा मौजूद हो तभी उसको ज्यादा लाभ मिल पाता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो भाग्य रेखा है यहाँ से कुछ इस तरह से चलती हुई और बीच में आकर थोड़ा सा वीक हो रही है, लेकिन भाग्य रेखा काफी लंबाई में है और सीधा शनि माउंट के ऊपर तक पहुंच रही है, जिसकी वजह से धन के मामले में ऐसे व्यक्ति लकी रहते हैं और लगभग यहाँ पर थर्टी की एज के बाद काफी अच्छा धन इनके पास आने वाला है। आगे बात करते हैं इनके मरकरी की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मरकरी माउंट हल्का सा लो सेट होता हुआ, लेकिन उभरा हुआ माउंट होने की वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस एक्यूमेन काफी स्ट्रांग रहने वाला है। बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की। आप देख सकते हैं हार्ट लाइन को कुछ इस तरह से हार्ट लाइन आगे बढ़कर एक विष्णु सिंबल की फॉर्मेशन कर रही है। इस तरह का चिन्ह अगर हथेली में बन रहा हो तो ऐसे नेटिव लाइफ में खूब तरक्की कर पाते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करे तब लाइफ में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और जो प्रोग्रेस है वो रुक सकती है। उसके साथ साथ हार्ट लाइन में यहाँ पर ओवरलैपिंग नजर आ रही है। कुछ इस तरह की ओवरलैपिंग हार्ट लाइन के इस एरिया में लगभग 50 के आसपास की एज में इन्हें दिक्कतें दे सकती है। हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का होना यहाँ पर स्वाभाविक है। और अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें तो काफी अच्छी लंबाई में इनकी माइंड लाइन नजर आ रही है। आ, कुछ इस तरह की इनकी माइंड लाइन, थोड़ा सा नीचे की तरफ झुकाव इस रेखा का होना नेटिव को ओवर इमेजिनेशन देता है। ऐसे व्यक्ति की थिंकिंग काफी ज्यादा रहती है, इसी वजह से कई बार स्ट्रेस रहने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। और अगर हम बात करें इनकी लाइफ लाइन की, काफी अच्छी लंबाई में लाइफ लाइन और अंत में चलकर एक फिश का सिंबल बनना, ऐसी रेखा होना नेटिव को प्रवास भी करवा सकती है। ऐसे व्यक्ति को अपने घर से दूर रहना पड़ सकता है, अपने काम के सिलसिले में या जॉब के सिलसिले में ऐसे व्यक्ति घर से दूर रह सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यह इनकी जो लाइफ लाइन है और इसके अंत में यहाँ पर कुछ इस तरह से एक फिश का सिंबल बनता हुआ नजर आ रहा है। इस तरह का चिन्ह होना नेटिव को लाइफ में कई तरह के फायदे भी देता है और ऐसे व्यक्ति को अपने परिवार से दूर रहना पड़ सकता है। वीनस माउंट की अगर हम बात करते हैं तो वीनस माउंट के ऊपर बहुत सारी रेखाओं का होना रिलेशनशिप्स के लिए और मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को कुछ वरीज फैमिली की तरफ से मिलती हैं, जिसकी वजह से नेटिव की फैमिली लाइफ थोड़ी सी डिस्टर्ब रह सकती है। और अगर हम इनकी लाइफ लाइन की लंबाई की बात करें तो लगभग 75 से लेकर 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएं इनकी लाइफ लाइन दर्शा रही है। और अगर हम बात करें इनके चंद्र माउंट की, तो आप देख सकते हैं चंद्र माउंट के ऊपर ऐसी आड़ी रेखा का होना ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। इस तरह की आड़ी रेखा अगर चंद्र माउंट के ऊपर मौजूद हो तो नेटिव को किसी तरह की एलर्जी या एडिक्शन की प्रॉब्लम भी हो सकती है। और इस एरिया पर अपवर्ड जाने वाली रेखाएं मौजूद हो, जैसे आप यहाँ पर ऐसी रेखाएं देख सकते हैं, और खास तौर पर यहाँ पर तो फिश का सिंबल भी बन रहा है। इस तरह की रेखाएं अगर यहाँ मौजूद हो तो नेटिव लाइफ में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं करता है, फॉरेन ट्रैवल करने की जो संभावनाएं हैं वो लाइफ में काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।